हेलो एवरीवन, तो दोस्तों ECG ECGC limited की ओर से जो probationary officers यानी जो PO की यहाँ पे वैकेंसी निकल कर आई है, ये ज़्यादा वैकेंसीज नहीं है। जैसे मैंने आपको ऑलरेडी पहले भी बताया दिया, ज़्यादा पोस्टें नहीं यहाँ पे, चालीस ही पोस्टें, लेकिन अगर आप यहाँ पे सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपको अच्छी खासी यहाँ पे हैंडसम सैलरी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। हर तरह का अलाउंस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे सैलरी की बात करें तो एक लाख से ऊपर आपको सैलरी यहाँ पे मिलती है अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो। मंथली एक, एक लाख से ऊपर सैलरी प्लस अलाउंस की अगर हम बात करें तो देखो डियरनेस अलाउंस होता है, हाउस रेंट अलाउंस होता है, हाउस लीज रीइम्बर्समेंट होता है, transport allowance, medical allowance, newspaper allowance, इस तरह से मील कूपन्स होता है, reimbursement of mobile bills, mobile handset, briefcase allowance होता है, फर्नीचर अलाउंस आपको मिलता है, हाउस होल्ड हेल्प अलाउंस वगैरह होता है। तो इस तरह के हर तरह के आपको बेनिफिट्स यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। ओनली आपको यहाँ पे एक बार सेलेक्ट हो जाना है। और यहाँ पे सबसे पहले जो है आपको, अगर आप इंटरेस्टेड हैं अप्लाई करने के लिए, आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं तो आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। ऑनलाइन यहाँ पे देख सकते हो आप W W W dot E C G C dot in, ठीक है, E C G C W W W dot E C G C dot in पर आपको जाना होगा अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं। मतलब ऑनलाइन ही यहाँ पे आपको अप्लाई करना है, इसके लिए फीस वगैरह भी पे करनी होगी आपको। दोस्तों अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्वालिफिकेशन मैं आपको क्लियर कर लेता हूँ पहले। यहाँ पर इन पोस्टों के लिए, ये जो PO की पोस्ट है यहाँ के लिए आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो ग्रेजुएट होनी चाहिए, मतलब आप ग्रेजुएशन पास होने चाहिए तभी जाकर आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे। ग्रेजुएशन चाहे फिर किसी भी स्ट्रीम से आपने कंप्लीट की हो, आर्ट्स से की हो, चाहे फिर मेडिकल से की हो, ठीक है, कॉमर्स से की हो, किसी भी स्ट्रीम से आपने की हो, जस्ट आप जो है ग्रेजुएट पास होने चाहिए। और यहाँ पे जो है आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होने वाला है। मतलब सबसे पहले अगर सिलेक्शन की ही बात करें हम PO की पोस्ट के लिए तो आपका सबसे पहले क्या किया जाएगा, ऑनलाइन एग्ज़ाम लिया जाएगा। ऑनलाइन के बाद क्या होगा, आपका इंटरव्यू होगा। ऑनलाइन अगर क्लियर हो जाएगा तो फिर आपको इंटरव्यू के लिए जो है बुलाया जाएगा। और इंटरव्यू के बाद फिर साथ में क्या होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए भी आपको, मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी वहाँ पे होता है आपका, कि भाई डॉक्यूमेंट्स आपके जो भी होते हैं जो आपने ऑनलाइन चढ़ाए होंगे वो आपको चेक किए जाएंगे। जो भी आपने ऑनलाइन शो कराया होगा कि आपके पास क्या क्या डॉक्यूमेंट्स हैं। जैसे आप ग्रेजुएशन के बेसिस पर अप्लाई कर रहे हैं तो ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट्स वगैरह चेक करनी होगी, है ना। तो इस तरह के जो डॉक्यूमेंट्स रहेंगे वो आपको चेक किए जाएंगे, आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। फिर इंटरव्यू और ऑनलाइन पर जो भी आपकी परफॉर्मेंस रही होगी उसी बेसिस पर आपको फिर सेलेक्ट किया जाएगा। दोस्तों यहाँ पर जो ऑनलाइन एग्ज़ाम है इसकी डेट यहाँ पे टेंटेटिव बताई गई है, सोलह ग्यारह दो हज़ार चौबीस को आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। ये टेंटेटिव डेट है, फिक्स नहीं है, थोड़ा आगे जा सकती है। तो सोलह ग्यारह बताया, आपको इसी डेट को लेकर चलना है कि इस डेट को आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होने वाला है और आपको प्रिपेयर होना है। ओके, ट्वेंटी थ्री सेंटर्स में जो है आपका एग्ज़ाम होने वाला है, जिसमें मुंबई है, थाने है, नेवी मुंबई है, अहमदाबाद है, गांधीनगर है, पुणे, इंदौर, नागपुर, कोलकाता, प्रयागराज, वाराणसी, भुवनेश्वर, रायपुर, गुवाहाटी, चेन्नई, कोयम्बटूर, बेंगलोर, एर्नाकुलम, हैदराबाद, विजग और दिल्ली, नोएडा, गुड़गांव, चंडीगढ़, मोहाली, कानपुर, पटना, रांची एंड जयपुर। तो इस तरह की ये 23 सेंटर्स हैं जहां पर आपको एग्ज़ाम देने के लिए जाना पड़ सकता है। जब आप ऑनलाइन एग्ज़ाम दोस्तों, ऑनलाइन जब फॉर्म वगैरह फिल करोगे उसमें आप सेंटर्स वगैरह चूज़ कर सकते हैं जहां पर आप जा सकते हैं, जहां पर आपको अच्छा लगता है। 2-3 सेंटर्स आप चूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो एग्ज़ाम है वो इन्हीं 23 सेंटर्स में आपका होने वाला है। और जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन में शॉर्टलिस्ट होंगे कैंडिडेट, उनका जो इंटरव्यू या तो मुंबई में होने वाला है या, या फिर कोलकाता में होने वाला है या दिल्ली या फिर बेंगलोर में होने वाला है। और इसके लिए ये अलग से आपको कम्युनिकेट करेंगे, आपसे अलग से इसके बारे में आपको बताएंगे। जो भी शॉर्टलिस्टेड होंगे ना उन कैंडिडेट्स को अलग से बताया जाएगा, क्योंकि पहले तो ऑनलाइन एग्जाम होगा। तो ऑनलाइन एग्जाम जैसे आपका क्लियर हो जाएगा, जो भी शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट्स होंगे उनको फिर आगे कम्युनिकेट किया जाएगा कि किस तरीके से कब और कहाँ आपको आना है इंटरव्यू के लिए। दोस्तों अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो 14 तारीख से यहाँ पे फॉर्म लगना शुरू हो चुके हैं। 13 अक्टूबर तक, अब 13/10/2024 तक आप ऑनलाइन मोड से एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट कर पाएंगे। जो कॉल लेटर्स हैं ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए ये 5/11/2024 के बाद यहाँ पे डाउनलोड किए जाएंगे। 16 नवंबर 2024 को आपका एग्जाम लिया जाएगा, ऑनलाइन एग्जाम। टेंटेटिव बताया था इन्होंने, तो टेंटेटिव ही डेट ये मान के चलिए, लेकिन आप इसको मान के चलिए कि भाई आपका 16 को ही एग्जाम है और तैयारी करनी अभी अभी से आप शुरू कर लीजिए इसके लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो। इसके अलावा जो रिजल्ट वगैरह है, रिजल्ट वगैरह कब आएगा आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन का, तो ये आएगा 16 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर के बिटवीन, यानी इसके बीच में आ जाएगा। 16 दिसंबर से लेकर 31 दिसंबर के बीच में आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन का जो रिजल्ट है ये भी यहाँ पे आ जाएगा। फिर इंटरव्यू की बात करें तो इंटरव्यू यहाँ पे इन्होंने बताया कि या तो जनवरी के महीने में आपका इंटरव्यू लिया जाएगा या फिर फरवरी 2025 के महीने में आपका इंटरव्यू यहाँ पे होने वाला है। नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो टोटल यहाँ पे देखिए कितनी है, 40 वैकेंसी टोटल है। कैटेगरी वाइज यहाँ पे बांटी गई है, आप देख लेना। और ये जो वैकेंसी है दोस्तों है तो बहुत कम वैकेंसी, लेकिन यहाँ पे अगर आप सेलेक्ट होंगे तो यहाँ पे आपको हर तरह की फैसिलिटी यहाँ पे देखने को मिल जाती है दोस्तों। अच्छी खासी सैलरी भी आपको मिल जाती है, ठीक है। तो इसलिए अगर आपके पास यहाँ पे क्वालिफिकेशन है तो आप अप्लाई कर लीजिए। दोस्तों सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, चाहे भारत के किसी भी राज्य से आप बिलोंग करते हैं, किसी भी यूटी से, किसी भी स्टेट से, सभी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो है एज की बात करें तो एज यहाँ पर आपकी 1/9/2024 को गिन, गिनी जाएगी। तो आपकी जो एज है वो मिनिमम जो है कम से कम 21 साल हो, ज़्यादा से ज़्यादा 30 साल हो। अगर आप अनरिजर्व में आते हैं, अनरिजर्व मतलब जनरल से अगर आप आते हैं, बाकी जो कैटेगरी में आते हैं उनको फर्दर रिलैक्सेशन जो है देखने को मिल जाता है, मतलब छूट उनको मिल जाती है। अब देखो आपकी आसानी के लिए इन्होंने यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ मेंशन की है कि 2/9/1994 से पहले का आपका जन्म नहीं होना चाहिए और एक नौ दो हज़ार तीन के बाद का भी आपका जन्म नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर इन दो डेट्स में भी आपका जन्म हुआ है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। बाकी यहाँ पे कैटेगरी वाइज आप देख लेना कितना क्या रिलैक्सेशन रखा है आपके लिए। एस सी एस टी वालों को पाँच साल का रिलैक्सेशन, ओ बी सी वालों को तीन साल का रिलैक्सेशन, ठीक है। पी डब्ल्यू बी डी में जो आते हैं उनको दस साल का यहाँ पे रिलैक्सेशन है। तो यहाँ पे जो जो यहाँ पे कैटेगरी मेंशन की गई है उनको यहाँ पे रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा। मिनिमम क्वालिफिकेशन यानी क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपकी क्वालिफिकेशन देखी जाएगी एक नौ दो हज़ार चौबीस, तो एक नौ दो हज़ार चौबीस को आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए, चाहे किसी भी स्ट्रीम से की हो, अपने देख सकते हैं इन एनी डिसिप्लिन। सिर्फ ओनली ग्रेजुएशन यहाँ पर पीओ की पोस्ट के लिए रिक्वायर्ड है दोस्तों। तो अगर आप ग्रेजुएशन पास हैं, एक नौ दो हज़ार चौबीस तक आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुकी है तो आप ज़रूर यहाँ पर दोस्तों अप्लाई कर लीजिए। बाकी इसके अलावा कुछ और इम्पोर्टेंट देख लेते हैं। तो इसके रिगार्डिंग दोस्तों पहले भी मैंने वीडियो जो अपलोड किया, अगर आपने नहीं देखा है तो इस इस बार इसको देख लीजिए और अप्लाई कर लीजिए, क्योंकि अभी भी आपके पास टाइम है। आप देखो दोस्तों, सिलेक्शन प्रोसेस में मैंने जैसे बताया था आपको ऑनलाइन एग्जाम लिया जाएगा। ऑनलाइन एग्जाम में आपको मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। ये 200 मार्क्स के रहेंगे, 200 नंबर के रहेंगे और 40 का डिस्क्रिप्टिव रहेगा। मतलब जैसे ही आप मल्टीपल चॉइस का जो क्वेश्चन है वो कंप्लीट कर लोगे 200 क्वेश्चन, उसके बाद आपका डिस्क्रिप्टिव शुरू हो जाएगा, ये 40 मार्क्स का रहेगा, यानी सेम डे को ये होने वाला है, ठीक है। जिस दिन आपका यहाँ पे जो ऑनलाइन एमसीक्यू जो यहाँ पे रहेगा, देखो online examination consist of two papers, दो पेपर्स, एक रहेगा आपका 200 मार्क्स का, उसके बाद फिर आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर शुरू हो जाएगा 40 मार्क्स का। अब जो यहाँ पे एमसीक्यू टाइप का रहेगा, मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन जिसमें रहेंगे, ऑब्जेक्टिव टेस्ट रहेगा, मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस उसमें होंगे। तो इसमें क्वेश्चंस कहाँ से होंगे? रीजनिंग एबिलिटी से 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के, इंग्लिश लैंग्वेज से 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स, कंप्यूटर नॉलेज से 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स के, जनरल अवेयरनेस से 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के, क्वांटिटी एप्टीट्यूड से 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के। इस तरह से 200 क्वेश्चन टोटल होंगे, 200 मार्क्स के रहेंगे। मतलब एक क्वेश्चन एक नंबर का यहाँ पे रहेगा। टाइम यहाँ पे देख सकते हो कितना क्या टाइम दिया जाएगा। टोटल टाइम की अगर हम बात करें 140 मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा 200 क्वेश्चन को करने के लिए। फिर डिस्क्रिप्टिव रहेगा, इसमें चेक किया जाता है आपसे इंग्लिश लैंग्वेज का, ये एक तरह से टेस्ट होता है आपका लिया जाता है। इसमें ऐसे राइटिंग आपको लिखना होता है, दो ऑप्शन आपको दिए जाते हैं, दो में से एक चूज़ करना होता है। 20 मिनट का आपको टाइम होता है इसके लिए। और प्रेसिस राइटिंग के लिए भी दो ऑप्शंस आपको दिए जाते हैं, दो में से एक आपको चूज़ करना होता है, लिखना होता है, इसके लिए भी 20 मिनट का टाइम। टोटल यहाँ पे 40 मिनट का आपको टाइम दिया जा रहा है करने के लिए। और यहाँ पे जो है नेगेटिव मार्किंग भी है, अगर एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस में अगर आप किसी क्वेश्चन का रॉन्ग आंसर दोगे तो वन बाई फोर्थ यानी जीरो पॉइंट टू फाइव के जो मार्क्स हैं आपके वो माइनस किए जाएंगे, यानी पेनल्टी आपको पड़ेगी अगर आप गलत आंसर किसी क्वेश्चन का देते हो। बाकी सेंटर्स मैंने आपको ऑलरेडी भी बताया, सेंटर आप यहाँ से फिर देख सकते हो, यही तेईस सेंटर, ट्वेंटी थ्री सेंटर्स आपके पास होने वाले हैं जहाँ पर आपका एग्जाम जो है ये लिया जाएगा, ठीक है।
थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं, फिर यहाँ पे इंटरव्यू के टाइम पर देख सकते हो दोस्तों 60 नंबर का आपका इंटरव्यू है, 60 मार्क्स का यहाँ पे इंटरव्यू रहेगा। और इंटरव्यू के लिए जनरल कैटेगरी वालों को 40% लाना ज़रूरी है। यहाँ पर मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स 40 हैं, बाकी जो S C S T O B C P W D से आते हैं उनको 35% लाना ज़रूरी है यहाँ पे, मतलब मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स 35% है कैटेगरी वालों को और बाकियों के लिए 40%। इसके अलावा फिर ये जो डॉक्यूमेंट्स बताए गए हैं ये आपको इंटरव्यू के टाइम पर जो है वहाँ पे दिखाने हैं, मतलब ओरिजिनल भी लेके जाने और इनकी सेल्फ अटेस्ट फ़ोटो कॉपीज़ भी आपको साथ में रखनी है। जैसे कि जो कॉल लेटर होता है, इंटरव्यू कॉल लेटर, उसका प्रिंट आउट आपको रखना है। आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वो रखना है। टेंथ का marks card date of birth के लिए रखोगे, एक आइडेंटिटी प्रूफ आप अपने साथ में रखोगे। इसके अलावा ग्रेजुएशन की सारी जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके पास है वो आप अपने साथ में रखोगे। बाकी कैटेगरी वाइज जो क्या कैटेगरी जो भी आपके पास होगी वो आप अपने साथ में रखोगे और वहाँ पे मतलब ओरिजिनल भी ये अपने साथ में रखना है और इसके अलावा आपको इसकी फ़ोटो कॉपीज़ भी सेल्फ अटेस्ट करके अपने साथ में वहाँ पे चलाना है। ओके, सिलेक्शन किस तरीके से होना है आपका कि जो भी परफॉर्मेंस आपकी रही होगी, आ, मतलब जो ऑनलाइन एग्ज़ाम में और जो इंटरव्यू आपने दिया होगा, इन दोनों को मिला के जो भी आपकी परफॉर्मेंस यहाँ पे बनेगी उसी बेसिस पर आपको यहाँ पे सेलेक्ट किया जाएगा और आपकी जो यहाँ पे जॉब है आपको ये दी जाएगी। ऑल इंडिया लेवल पे यहाँ पे जो है, क्योंकि ऑल इंडिया लेवल से सभी कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं दोस्तों, तो जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे उनको कहीं भी इंडिया में जो है पोस्ट किया जा सकता है। जहाँ पर भी यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहेगी इनको, कंपनी को जहाँ पे भी रिक्वायरमेंट रहेगी वहाँ पर ये आपको भेज सकते हैं काम करने के लिए। ठीक है, तो होप करता हूँ दोस्तों कि आपको ये सारी चीज़ें जो हैं ये क्लियर हो चुकी होंगी। अगर स्टिल आपका कोई डाउट है आप मुझे कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं। फ़ीस के बारे में अभी हमारे पास ये रह जाता है, तो देखो फ़ीस देख लीजिए दोस्तों। S C S T P W D की बात करें एक सौ पचहत्तर रुपये फ़ीस है जो ऑनलाइन मोड से आप पे करोगे। बाकी जितने भी S C S T P W D को छोड़कर बाकी जितने भी कैंडिडेट्स आते हैं उनको नौ सौ रुपये यहाँ पे पे करने हैं फ़ीस। ठीक है, ऑनलाइन ही आपको पे करना है। मोड्स यहाँ पर बताए गए हैं, ऑनलाइन आप यहाँ पे पे कर सकते हो, जैसे डेबिट कार्ड आपका हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया, इंटरनेट बैंकिंग I M P S हो गया, कैश कार्ड हो गया, मोबाइल वैलेट हो गया। तो यहाँ इनके थ्रू आप यहाँ पर जो है पे कर सकते हो, फ़ीस पे कर सकते हो। जो भी आपको स्क्रीन पर पूछा जाएगा इन्फॉर्मेशन वो सारा वैसे वैसे आप फॉलो करते जाओगे और ये फ़ीस जो है पे कर लोगे। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों कुछ और इम्पोर्टेंट यहाँ पे हमसे नहीं छूटना चाहिए, देख लेते हैं एक बार।
तो लगभग लगभग दोस्तों सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है मैंने आपको बता दी हैं। तो आ, फिर भी अगर आपका कोई डाउट है आप मुझे कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं। दोस्तों अभी भी आपके पास टाइम है, आप अगर अप्लाई करना चाहते हैं, ग्रेजुएशन पास हैं और बाकी जो एलिजिबिलिटी यहाँ पे मैंने आपको बताई उन सभी एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज़ को आप फुलफिल करते हैं तो आप ज़रूर अप्लाई कीजिए इसके लिए। So thank you very much.